हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में BPSC 134 अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का परिचय में यूनिट नंबर टेन को देखेंगे। आज आपका चैप्टर नंबर टेन है, यानी चैप्टर नंबर दस, यूनिट नंबर टेन कहेंगे। यूनिट नंबर जो आपकी टेन है, शक्ति के उभरते केंद्र देखेंगे, ठीक है। यूनिट नंबर टेन में आपका जो टॉपिक रहेगा, इसमें हमारा जो टॉपिक है आज का, शक्ति के उभरते केंद्र। तो शक्ति के उभरते केंद्र में एक क्वेश्चन मैं आपको बोल देता हूँ, जो क्वेश्चन रहता है। सबसे पहले आप क्वेश्चन को सुनिएगा, क्वेश्चन क्या रहता है, तो मैं क्वेश्चन बोल रहा हूँ। देखो, उत्तर शीत युद्ध की अवधि के बाद उभरने वाले शक्ति के नए केंद्रों का विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। तो सबसे पहले मेरे क्वेश्चन को समझो, क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, यानी जब शीत युद्ध चल रहा था, शीत युद्ध जब समाप्त हो गया तो शक्ति के कौन-कौन से नए केंद्र उभर के सामने आते हैं। तो सबसे पहले कौन-कौन से शक्ति के केंद्र उभर के सामने आते हैं, तो उसमें थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल पर इसको अपलोड कर दिया गया है, इस पीडीएफ को आप टेलीग्राम चैनल से देख सकते हैं, ठीक है। टेलीग्राम पर जाओगे, वहाँ पर लिखोगे अध्ययन Education Centre, अध्ययन हिंदी में लिखना, Education Centre इंग्लिश में, तो आपको वहाँ पर पीडीएफ इसका मिल जाएगा। दूसरा, इस पीडीएफ को मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ऐड कर दूंगा। और जो मैं वीडियो में समझा रहा हूँ उसको पहले समझिए, बहुत ज़्यादा पीडीएफ के सामने पीछे भागोगे तो शायद एक बार समझ लीजिए। पीडीएफ को ओपन करके और उस वीडियो को ध्यान से सुनो तो आपको समझ में ज़्यादा आएगा। तो चलिए वीडियो को देखते हैं। देखो, उत्तर उत्तर शीत युद्ध के बाद शक्ति के कौन-कौन से नए केंद्र उभरते हैं। देखिए, जब शीत युद्ध चल रहा था तो पूरी जो दुनिया थी दो गुटों में बटी हुई थी। एक गुट था सोवियत संघ और दूसरा गुट था अमेरिका का। ये दो गुटों में पूरी दुनिया बटी हुई थी और इस टाइम जो शक्ति संतुलन था वह बिल्कुल भी बना नहीं था, बल्कि शक्ति संतुलन बिल्कुल डगमगा गया था। लेकिन जब शीत युद्ध समाप्त होता है, शीत युद्ध समाप्त होने के बाद ऐसी कौन-कौन सी शक्तियां होती हैं, ऐसे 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 कौन-कौन से केंद्र हैं, यानी ऐसी कौन सी कंट्रियां थी जिन जिन जिन्होंने क्या किया, एक शक्ति के रूप में रूप में उभर करके विश्व के सामने आती हैं। तो शक्ति को उभरते नए केंद्रों में अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले आपका शक्ति के उभरते नए केंद्रों में है यूरोपीय संघ, ठीक है, यूरोपीय संघ उभर के सामने आता है। दूसरा है ब्रिक्स, जिसका नाम आप सबने सुना है। तीसरा जो आपका रहेगा ब्रिक्स, उसके बाद आपका है चीन। यूरोपीय संघ तो मैंने आपको बता दिया, रूस है और भारत, ये पांच हैं जो उभर करके सामने आएंगे। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया क्या है, भारत है, चीन है, रूस है, यूरोपीय संघ है और एक है आपका ब्रिक्स। तो ये पांच रहेंगे। सेकंड, जब शीत युद्ध चल रहा था, शीत युद्ध के बाद ये ऐसे पांच सेंटर होते हैं जो शक्ति के नए केंद्र में उभर करके हमारे सामने आते हैं, ठीक है। और पूरे विश्व में एक प्रकार से कह सकते हैं कि जब शीत युद्ध समाप्त हुआ तो ये पांच शक्तियों ने, पांच शक्तियों में उभार देखने को मिलता है। उससे पहले क्या हो रहा था, जब शीत युद्ध चल रहा था तो पूरी दुनिया दो गुटों में बटी हुई थी। एक तरफ हम देख रहे थे क्या सी थी, एक तरफ वहाँ पर सोवियत संघ था और दूसरी जगह अमेरिका। दोहरी दुनिया इन्हीं गुट, दो गुटों में बटी हुई थी। लेकिन जब शीत युद्ध समाप्त होता है, वैश्वीकरण होता है, आतंकवाद ही भी एक बड़े इशू के रूप में उभर करके सामने आता है। आतंकवाद, मनी लॉन्ड्रिंग, हथियारों की तस्करी, इस तरह के विशेष कार्य कुछ क्षेत्रों तक सीमित थे। लेकिन ऐसी विषम परिस्थितियों में एक कुछ ऐसी शक्तियाँ होती हैं जो उभर करके हमारे सामने आती हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए, सोवियत संघ के विघटन के बाद उभरने वाले सत्ता के दो वैकल्पिक केंद्र हैं। पहला क्या है, जैसे हम देखेंगे ब्रिक्स भी उभर करके सामने आएगा और दूसरा हम कह सकते हैं यूरोपीय संघ। देखो यूरोपीय संघ के बारे में अगर हम सबसे पहले देखेंगे, यूरोपीय संघ क्या है, यूरोपीय संघ ने अपने अपने क्षेत्र में होने वाली समस्याओं तथा विपदाओं को सुलझाने में सफलता पाई। अगर हम यूरोपीय संघ के बारे, यूरोप के देशों ने, ध्यान सुनना, यूरोप के देशों ने, यूरोप के जो 27 देश हैं उन्होंने मिलकर एक संगठन बनाया है, एक यूनियन बनाया है, उसी को बोला जाता है यूरोपीय संघ। ठीक है, तो पहला हमारा क्या रहेगा, यूरोपीय संघ के बारे में देखते हैं। यूरोपीय संघ ने अपने अपने क्षेत्रों में होने वाली समस्याओं तथा विपदाओं को, यूरोपीय संघ के जो देश हैं उन्होंने साथ मिलकर के संगठन बना के उनके क्षेत्र में होने वाली जो विपदाएं हैं, जो समस्या हैं, उनको समाधान करने के लिए उन्होंने एक संघ बनाया। यूरोपीय संघ की स्थापना यहाँ पर देखिएगा उन्नीस सौ बानवे में। अब हम इसके सभी पॉइंट को देख, देखते हुए चलते हैं, ध्यान से सुनिएगा। यूरोपीय संघ क्या है? यूरोपीय संघ अब आर्थिक सहयोग करने वाली संस्था से बदलकर ज़्यादा राजनीतिक होता गया है। यानी यूरोपीय संघ की जो स्थापना हुई है उन्नीस सौ बानवे में हुई थी। पहले क्या था, एक प्रकार का आर्थिक संगठन था, लेकिन अब यह आर्थिक के साथ साथ एक राजनीतिक संगठन भी बन गया है यूरोपीय संघ। दूसरा कह सकते हैं कि यूरोपीय संघ विशाल राष्ट्र राज्यों की तरह काम करने लगा, यानी अब यूरोपीय संघ क्या है, एक बहुत बड़े राष्ट्र की तरह क्या करता है, अब काम कर रहा है। तीसरा इसको हम कह सकते हैं इसके पास अपना झंडा है, यानी यूरोपीय संघ के पास, जैसे कंट्रियों के पास एक संगठन है, फिर भी इसके पास क्या है, अपना झंडा है, अपना राष्ट्रगान है, स्थापना दिवस है, और यूरोपीय संघ क्या अपनी मुद्रा भी चलाता है। एक संगठन इतना बड़ा मजबूत बन गया है, आप कह सकते हैं कि उसकी अपनी मुद्रा भी है। संविधान बनाने का प्रयास किया गया था 2003 में, लेकिन सफल नहीं हुआ। यानी यूरोपीय संघ ने अपना संविधान यानी कॉन्स्टिट्यूशन भी बनाने का सोचा था कि वो अपना कॉन्स्टिट्यूशन बनाए, लेकिन वह बना नहीं पाए थे। पांचवा कह सकते हैं जबरदस्त आर्थिक, राजनीतिक और सैनिक प्रभाव यूरोपीय संघ का बना हुआ है। 2005 में दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनकर के हमारे सामने उभरा था यूरोपीय संघ।
अगला दो, अ, सकल घरेलू उत्पाद में अगर यूरोपीय संघ की बात करें तो 1200 अरब डॉलर से भी ज़्यादा इसका है, यानी सकल घरेलू उत्पाद यानी जो जीडीपी इसकी है 1200 डॉलर से भी अधिक मानी जाती है। इसकी मुद्रा यूरो है। अमेरिकी डॉलर के लिए भी खतरनाक साबित हो रहा है। आपने सुना होगा ना, यूरो सबसे ज़्यादा महंगा, अमेरिकी डॉलर से भी अगर किसी का रेट हाई है तो यूरो का है। और यूरोपीय संघ की मुद्रा क्या है, यूरो है। जैसे मैंने आपको बताया, एक संगठन है, देश नहीं है, फिर भी मुद्रा बना चुका है। समझ सकते हैं यूरोपीय संघ में कितनी ताकत है। अगला देखिए, विश्व व्यापार में अमेरिका की 3 गुना हिस्सेदारी है, यानी यूरोपीय संघ की हिस्सेदारी कितना, अमेरिका से भी 3 गुना ज़्यादा हिस्सेदारी है विश्व व्यापार में। यानी जितने, जितना विश्व में व्यापार होता है उसमें अमेरिका से 3 गुना ज़्यादा यूरोपीय संघ क्या करता है, अपने व्यापार को करता है। आगे देखिए, यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर, यहाँ, यहाँ पर देखिए, इसके दो सदस्य, इसके दो सदस्य देशों के पास वीटो पावर भी है। यानी यूरोपीय संघ में ऐसे दो देश हैं जिनको पास वीटो पावर है। कौन कौन से हैं, फ्रांस और ब्रिटेन। यानी यूरोपीय संघ में ऐसे दो देश हैं जिनके पास क्या है, वीटो पावर है। इनके पास क्या है, जैसे कौन कौन से देश हैं, फ्रांस और ब्रिटेन। दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी सेना किसके पास है, यूरोपीय संघ के पास है। यूरोपीय संघ के पास दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी और विशाल सेना है। अगला कह सकते हैं, इसके पास प-, साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा परमाणु हथियार भी हैं। ठीक है, साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा परमाणु हथियार हैं। ये कैसे, देखो यूरोपीय संघ जो है, अ, क्या होता है कि उन्नीस सौ बानवे बनता है और एक बहुत बड़ा संगठन है, यूरोप के देशों ने बना रखा है। और यूरोपीय संघ का अपना झंडा है, अपना निशान है, अपना उन्होंने संविधान बनाने का भी प्रयास किया लेकिन संविधान बन नहीं पाया, और उनकी अपनी मुद्रा है। यानी शक्ति उभरते नए केंद्रों में कह सकते हैं हमारा क्या है, एक यूरोपीय संघ है। तो हमें इस पहला क्या पॉइंट लिखेंगे, यूरोपीय संघ। दूसरा हमारा क्या है, चाइना की बात करते हैं। चाइना भी आपने देखा होगा शीत, शीत युद्ध के बाद यानी कोल्ड वार के बाद एक उभरने वाले नए केंद्रों में रहा। तो अब हम यहाँ पर चाइना की बात करते हैं यानी चीन की। देखो चीन जितना आज विकसित हुआ है यह उसकी नई आर्थिक नीति के कारण, यानी चीन का जो विकास हुआ ना, चीन में एक नई आर्थिक नीति आई थी, उस आर्थिक नीति ने क्या किया, चीन का विकास किया। चीन जो था उन्नीस सौ उनचास में, क्या चाइना उन्नीस सौ उनचास में आज़ाद होता है और एक नए नए देश के रूप में हमारे सामने कह सकते हैं कि उसने क्या कीर्तिमान रचा है। और अर्थव्यवस्था में वो क्या आज कह सकते हैं कि अमेरिका से भी एक दिन वह आगे निकल जाएगा। व-, वर्ष 1978 में मुक्त व्यापार की नीति ने अपना करके बाद चीन में बहुत तरह के, यानी मुक्त, चीन ने क्या अपनाया था, मुक्त व्यापार की नीति। मुक्त व्यापार की नीति का मतलब होता है कि उसके देश में कोई भी जाकर के ट्रेड कर सकता था। यानी चाइना ने क्या कर दिए थे, मार्केट के लिए अपने द्वार यानी अपने दरवाजे खोल दिए थे, यानी उसके देश में कोई भी जाकर के कंपनी लगा सकता था, कोई भी फैक्ट्री लगा सकता था। यानी चाइना ने क्या किया, उन्नीस सौ अट्ठहत्तर में क्या किया, उसने मुक्त द्वार की नीति का पालन किया, जिसके बाद चीन ने बहुत ज़्यादा तरक्की की।
अगले देखिए, मुक्त मुक्त द्वार की नीति जो इस अपनाई गई थी, देंग शियाओपिंग ने अपनाई थी, यानी एक चीन का नेता था उसने इसको अपनाया था। चीन की आर्थिक विकास की स्तर को देखते हुए अंदाज़ा लगाया जा सकता है, यानी चीन के आर्थिक विकास इतना तेजी से हो रहा है कि अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि उन्नीस कि एक दिन यहाँ अमेरिका से भी आगे निकल जाएगा। यानी चीन इतना तेज से आर्थिक विकास कर रहा है कि ऐसा माना जाता है कि चीन एक दिन अमेरिका से भी क्या होगा, आगे निकल जाएगा। अगर चीन की आर्थिक विकास की दर को देखते हुए अमेरिका से भी एक दिन आगे निकल जाएगा। 1950 के दशक में चीन कैसा था? अगर हम चीन की बात करें 1950 के दशक में चीन कैसा था? उन्नीस सौ उनचास में माओ के नेतृत्व में साम्यवादी क्रांति होती है। चीन पहले ऐसा नहीं था, ठीक है, चीन बड़ा गरीब देश था, लेकिन क्या होता है जब से उसने मुक्त द्वार की नीति अपनाई वो बहुत सफलता। उन्नीस सौ उनचास की अगर बात करें तो क्या होता है, वहाँ के एक नेता थे माओ, उन्होंने क्या किया था, एक साम्यवादी क्रांति, जो आपने सुना होगा ना लेनिन की और कार्ल मार्क्स की जो विचारधारा है, उस विचारधारा को मानने वाला देश है चाइना। उसे वहाँ पर क्रांति होती है, माओ उसको साम्यवादी क्रांति बोलते हैं, और यहाँ पर आर्थिक विकास के मॉडल पर आधारित थी। यानी वहाँ पर जो साम्यवादी क्रांति हुई आर्थिक विकास के मॉडल पर आधारित रही, और चीन की अर्थव्यवस्था में क्या होते हैं कि हमें एक प्रकार का उभार आता है। चीन की अर्थव्यवस्था क्या होती है, आगे चल करके जब 1978 में इन्होंने मुक्त द्वार की नीति का पालन किया तो मुक्त द्वार की नीति का इनको बहुत लाभ होता है और चीन की अर्थव्यवस्था जो होती है बड़ी तेजी से आगे बढ़ती है। आगे देखिए, उन्नीस सौ उनचास में जो माओ थे के नेतृत्व में साम्यवादी क्रांति हुई, उसके बाद चीन में आर्थिक विकास हुआ और सोवियत संघ के मॉडल के अनुसार अपनाई। यही चीन ने किसका मॉडल अपनाया, सोवियत संघ का उसने मॉडल को अपनाया और वहाँ पर साम्यवादी क्रांति हुई। आर्थिक विकास, आर्थिक आर्थिक रूप से पिछड़े चीन ने साम्यवादी दुनिया से रिश्ते जोड़े और पूंजीवादी दुनिया से रिश्ते तोड़ दिए। आगे चल कर के क्या होता है कि चाइना क्या करता है कि पिछड़ेपन चीन ने साम्यवादी दुनिया से रिश्ते जोड़े और पूंजीवादी दुनिया से उसने रिश्ते तोड़ दिए। ऐसे में अपने संसाधनों के अलावा गुजर करने वाला का कोई रास्ता नहीं था और खेती से भी पूंजी निकालकर उद्योगों पर लगाए। चीन क्या करता है कि जब उसके पास जो खेत थे, खलियान थे ना, उनसे जितना पैसा था वो सारा उसने खेतों से निकाला और सारा पैसा उसने कहाँ लगाया, उद्योगों में लगा दिया। यानी चाइना में क्या होती है, एक प्रकार की औद्योगिक क्रांति होती है। चाइना में औद्योगिक क्रांति हुई और खुले द्वार की नीति अपनाई और चाइना जो होता है कह सकते हैं कि शीत युद्ध के बाद, शीत युद्ध के बाद उभरने वाले नए केंद्रों में से एक हम चाइना का नाम भी ले सकते हैं। इसका आयात होने लगा और धीरे-धीरे इसका घरेलू घरेलू व्यापार भी बढ़ा, यानी जीडीपी चाइना की बढ़ने लगी और चीन में रोजगार की स्थिति भी क्या हो गई, काफ़ी अच्छी हो गई। यानी धीरे-धीरे चाइना क्या रहा, पटरी पर आने लगा और चाइना धीरे-धीरे एक विकसित अर्थव्यवस्था की दिशा की ओर आगे बढ़ा। चीन की अर्थव्यवस्था पाँच से छः परसेंट दर की विकास करे, यानी जो चीन की अर्थव्यवस्था उसका वह उसका विकास कितना है, पाँच से छः परसेंट का उसका क्या है विकास दर मानी जाती है। लेकिन चीन की जन, जनसंख्या दो तीन फीसदी से बढ़ बढ़ रही है थी, इसका भी काफ़ी नुकसान था। लेकिन 1970 के दशक में यहाँ बड़े नीतिगत फैसले, 1970 के दशक में क्या होता है, चीन में बड़े नीतिगत, यहाँ पर नीतिगत फैसले, और वही क्या होता है कि उन्होंने खुले द्वार की नीति का पालन किया, फैसले लिए गए। 1972 में अमेरिका के साथ चीन के जो होते रिश्ते होते हैं उनको सुधारा जाता है। और वर्ष 1978 में चीन के एक नेता देंग शियाओपिंग ने क्या किया, मुक्त द्वार की नीति अपनाई और उसके बाद चीन का जो विकास था उसको कह सकते हैं पंख एक टाइप के लग गए। चीन जो था बड़ी तेजी से और बहुत तीव्र गति से चाइना क्या करने लगा, विकास करने लगा। चीन ने अर्थव्यवस्था के को चरणबद्ध तरीके से खोला, यानी चीन ने सब, सब सबसे पहले यानी अगर उसने खुले द्वार की नीति का पालन किया ना तो उसने एक एक चीज़ों को सीरियल वाइज से उन्होंने खोलना चालू किया और धीरे धीरे चाइना क्या होता है, तरक्की करने लग जाता है। चीन ने अर्थव्यवस्था को चरणबद्ध तरीके से खोला। उन्नीस सौ बानवे में उसने खेती में का निजीकरण, चाइना ने किया क्या, सबसे पहले खेती का निजीकरण किया और उन्नीस सौ अट्ठानवे में उद्योगों का उसने निजीकरण कर दिया। यानी चाइना ने सबसे पहले किया क्या, खेती का निजीकरण किया, उसके बाद उसने क्या किया, उद्योगों का निजीकरण किया। चीन 2001 में विश्व व्यापार संगठन में शामिल हो गया था, यानी चाइना जो था विश्व व्यापार संगठन में शामिल हो गया। और चाइना को भी कह सकते हैं कि वो भी शीत युद्ध के बाद उभरने वाले शक्ति के नए केंद्रों में से शामिल रहा। तो आगे चलते हैं, जो हमारा थर्ड रहेगा, यहाँ पर देखिए जो हमारा तीसरा है, ठीक है, देखिए तीसरा, अब तीसरी हेडिंग हमारी क्या रहेगी, ब्रिक्स, शक्ति के उभरने वाले नए केंद्रों में ब्रिक्स भी शामिल है। यानी हम कह सकते हैं उत्तर शीत युद्ध के बाद, यानी जब कोल्ड वार समाप्त हुआ उसके बाद शक्ति को उभरने वाले नए केंद्रों में क्या है, हमारा एक ब्रिक्स भी शामिल रहेगा। तो हम ब्रिक्स के बारे में देखते हैं। वर्तमान में ब्रिक्स में पांच देश शामिल हैं, यानी ब्रिक्स जो शब्द है वह पांच देशों से मिलकर बना है। यह समूह की शुरुआत 2006 में हुई थी। यानी ब्रिक्स कब बना था, 2006 में बना था, और इसका पहला सम्मेलन कब होता है, 2009 में होता है। ब्रिक्स दुनिया की उभरती हुई अर्थव्यवस्था वाले देशों में से एक है। ब्रिक्स भी क्या है, एक संगठन है, पांच देशों का संगठन है। ब्रिक्स में क्या है, रूस और चीन के पास वीटो पावर है, यानी ब्रिक्स में दो देश ऐसे शामिल हैं, रूस और चीन है, जिनके पास क्या है, वीटो पावर है। रूस में, यानी ब्रिक्स में कौन-कौन से देश हैं, ब्राजील है, रूस है, भारत है, चीन है, दक्षिण अफ्रीका शामिल है। यानी ब्रिक्स की अगर हम बात करें तो इसमें कौन-कौन देश शामिल हैं, ब्राजील है, रूस है, भारत है, चीन है, साउथ अफ्रीका देशों को शामिल किया गया है। इनमें से दो देशों के पास, किस किस के पास, रूस के पास और चीन के पास वीटो पावर भी शामिल है। ब्रिक्स, ब्रिक्स की विशेषताएं क्या, अब हम देखते हैं, यानी अगली यहाँ पर देखेंगे, हेडिंग डाल करके लिख देना ब्रिक्स की विशेषताएं, यानी क्या-क्या इसकी विशेषताएं हैं। देखो, दुनिया की लगभग 50% आबादी ब्रिक्स के देशों में रहती है। दुनिया की लगभग क्या है, 50% आबादी इन्हीं ब्रिक्स के देशों में रहती है। जैसे भारत और चाइना होने से क्या हो सकता है, ज़्यादातर आबादी कैप्चर कर लिया इसने। दूसरा, विश्व के दो सबसे अधिक जनसंख्या वाले देश भारत और चीन ब्रिक्स में ही शामिल हैं। जैसे मैंने आपको बताया, दुनिया का लगभग एक चौथाई क्षेत्रफल, दुनिया का लगभग कितना, एक चौथाई क्षेत्रफल ब्रिक्स के देशों के पास है, क्योंकि रूस का सबसे बड़ा क्षेत्रफल है, रूस भी ब्रिक्स में शामिल है। इससे क्या होता है कि ब्रिक्स का जो क्षेत्रफल है वह लगभग कितना, एक चौथाई माना जाता है। दुनिया की कुल जीडीपी का लगभग तीस परसेंट का हिस्सा ब्रिक्स का है, यानी दुनिया का जो जीडीपी है उसकी लगभग तीस परसेंट हिस्सा हिस्सा क्या है, ब्रिक्स के देशों में का है। अगर कहें दुनिया में जितना है उसका तीस परसेंट हिस्सा किसके पास है, ब्रिक्स देशों के पास क्या होता है, पाया जाता है। दुनिया का, दुनिया के कुल व्यापार का लगभग अट्ठारह परसेंट, यानी व्यापार में अगर देखें तो अट्ठारह परसेंट जो हिस्सा है वह ब्रिक्स के देशों का रहा है। ऐसा माना जाता है कि अगर यह संगठन सही से कार्य किया तो अमेरिका से भी आगे निकल जाएगा, यानी ब्रिक्स को भी बोला जाता है अगर ब्रिक्स ने अच्छे से कार्य किया तो अमेरिका से भी आगे निकल जाएगा। अब देखते हैं ब्रिक्स के उद्देश्य क्या हैं। यहाँ पर देखिए ब्रिक्स के उद्देश्य क्या हैं, यानी इसके टारगेट क्या हैं। देखो, इन देशों का मुख्य उद्देश्य अपनी अर्थव्यवस्था को उभारना है, यानी ब्रिक्स में जितने भी देश शामिल हैं वो अपनी अर्थव्यवस्था को उभारना चाहते हैं। दूसरा, अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था और आर्थिक स्थिति में सुधार, यानी अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था और आर्थिक अर्थव्यवस्था में क्या करना चाहते हैं, सुधार लाना चाहते हैं, जिससे इन सदस्य देशों की अर्थव्यवस्था को बढ़ाया जा सके। चौथा क्या करना चाहते हैं, आपस में राजनीतिक, आर्थिक और सुरक्षा सहयोग को बढ़ाना चाहते हैं, यानी ब्रिक्स में जितने भी देश शामिल हैं वो अपनी राजनीतिक व्यवस्था को, आर्थिक व्यवस्था को और सुरक्षा को क्या करना चाहते हैं, सहयोग करना चाहते हैं। पांचवा कह सकते हैं कि यह देश घरेलू और साझा चुनौतियों को आपसी में सुलझाने के लिए प्रयास करते हैं, यानी ब्रिक्स में जितने भी देश शामिल हैं वह आपस में मिलकर के सभी समस्याओं का समाधान करने के लिए प्रयास करते हैं। अगला हम कह सकते हैं इन देशों का एक बैंक भी बना गया है, यानी ब्रिक्स, ब्रिक्स के जो देश हैं उनका एक बैंक भी बनाया गया है जिसको क्या बोलते हैं, N B D, new development bank. क्या बोलते हैं उसको, एनबीडी, जिसको हम क्या बोलते हैं, न्यू डेवलपमेंट बैंक। या भारत के सुझाव पर बना है, यानी ब्रिक्स में जो बैंक बना है वह भारत के सुझाव पर बनाया गया है। यह बैंक 2014 में बनवाया गया था। इसका काम किसी प्रोजेक्ट के लेन देन में किया, यानी जो ब्रिक्स के देशों ने क्या बना है, बैंक बना है, उसका क्या, जैसे किसी देश में कोई प्रोजेक्ट लगेगा, कोई नया काम लगेगा तो वह उसको लोन देता है। यह बैंक इन देशों की तकनीकी सहायता के लिए क्या करता है, प्रयास करता रहता है। यानी ब्रिक्स के लिए जो बैंक बना है यह देशों की तकनीकी सहायता के लिए क्या करता है, हमेशा प्रयास करता है। अब देखेंगे शक्ति के उभरने वाले नए केंद्रों में, अब हम अपने देश के बारे में देखेंगे भारत। भारत भी क्या है कि शक्ति के उभरते नए केंद्रों में शामिल है। भारत भी शीत युद्ध के बाद शक्ति एक पावरफुल कंट्री के रूप में बड़ी तेजी से उभर रहा है। अब हम देखते हैं भारत के बारे में देखते हैं तो अगली हमारी कंट्री क्या आ गई, अब हम अगला हमारा शक्ति के उभरता नया केंद्र है कौन है, इंडिया, यानी भारत के बारे में देखो। भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा आबादी वाला देश है।
भारत क्या है, दुनिया की सबसे अधिक आबादी वाला देश है। भारत की जनसंख्या 121 करोड़ से भी ज़्यादा मानी जाती है। तीसरा कह सकते हैं भारत का जीडीपी दुनिया का थ्री पॉइंट थ्री थ्री तीन पॉइंट छत्तीस प्रतिशत है, यानी भारत का जो जीडीपी है वो क्या है, दुनिया का लगभग तीन परसेंट से भी अधिक ज़्यादा है। भारत ने उदारवादी नीतियों को उन्नीस सौ इक्यानवे में अपनाया, तब से दुनिया में सबसे तेज़ी से अर्थव्यवस्था में से एक रहा। यानी भारत ने क्या किया, भारत जैसे चीन ने मैंने बताया कि उसने खुले द्वार की नीति अपनाई, भारत ने भी उदारवादी नीतियों को अपनाया है, यानी उसने भी मार्केट को थोड़ा सा खोला है, भारत में भी मार्केट खुली है, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत में मार्केट को खोला गया, जिसके बाद भारत में तेज़ी से विकास हो रहा है। भारत को अपने विदेशी काम विदेशी कामकाजी आबादी प्रवासियों से भी अधिक है, यानी भारत के जो लोग हैं वह दूसरे देशों में जाकर के काम करते हैं। आपने सुना कि हमारे देश के लोग कोई चाइना में, कोई फ्रांस में, कोई कोई कनाडा में, सब लोग क्या करते हैं, काम करते हैं। यानी हमारे लोग क्या हैं, दूसरे दूसरे देशों में जाकर के काम करते हैं और भारत से इसमें प्रवासी धन भी काफ़ी मात्रा में आता है। 2018 में इसे प्रेषण के रूप में लगभग अड़तीस बिलियन डॉलर अमेरिकी भारत को बढ़ाने के लिए क्या किया था, भारत के विकास में लगभग 2018 में क्या हुआ था, अमेरिका ने क्या किया था, अड़सठ मिलियन डॉलर को दिया था। अमेरिका ने क्या किया था 2018 में भारत में विकास के लिए, भारत को सहयोग करने के लिए उसने क्या किया था, भारत को अड़सठ मिलियन डॉलर रुपए के रूप में प्रदान किया था। भारत एक परमाणु संपन्न देश है, यानी हमारा देश क्या है, एक परमाणु संपन्न देश है, उसको उसको भी कह सकते हैं। यह दुनिया में सशस्त्र सेनाओं में चौथी सेना, यानी भारत की जो सेना है, इंडियन जो आर्मी है, वह दुनिया की चौथे सबसे बड़ी और विशाल सेना के रूप में मानी जाती है। एस आर आर आई के अनुसार सशक्त बलों का जीडीपी का लगभग ढाई परसेंट खर्च होता है, यानी भारत का जितना जीडीपी है वह हमारी सेनाओं पर कितना ढाई परसेंट हम लोग क्या करते हैं, उस पर खर्च करते हैं। दुनिया, भारत दुनिया हथियारों का सबसे बड़ा आयातक है, यानी भारत जो है दुनिया भर में क्या है, हथियारों का सबसे बड़ा आयातक है। 2008 से लेकर के 2017 तक के बीच आयात का लगभग 24 परसेंट में वृद्धि हुई, यानी भारत में क्या हुई कि 24 परसेंट की आयात में क्या हुई, यानी व्यापार में हमारी क्या वृद्धि हुई। रूस भारत को हथियारों का सबसे बड़ा निर्यातक है, यानी हमारा जो देश है वो रूस से सबसे ज़्यादा हथियारों को खरीदता है, क्योंकि भारत के बासठ परसेंट हथियार रूस से आते हैं, यानी हम भारत जो है वह सबसे ज़्यादा हथियार किससे खरीदता है, रूस से खरीदता है। भारत की कुल वैश्विक हथियारों का आयात लगभग बारह परसेंट आयात होता है, यानी हम लोग क्या करते हैं, बारह परसेंट अपने हथियारों को बेचते भी हैं। एक उभरती हुई हमारा जो देश है अर्थव्यवस्था के रूप में अगर देखें तो भारत जो है संचार में सागर लेन एस एल ओ सी और सुरक्षा पर निर्भर करता है। भारत स्वयं काफ़ी शक्तिशाली है, क्या है, भारत स्वयं काफ़ी शक्तिशाली है, इसलिए यह बदल रहा है, और लेकिन इसकी प्रक्रिया थोड़ी धीमी जरूर हो सकती है, यानी भारत और की जो विकास की प्रक्रिया है वह थोड़ी धीमी है, थोड़ी जटिल हो सकती है, लेकिन फिर भी भारत कह सकते हैं कि शक्ति को उभरने वाले नए केंद्रों में शामिल है। और भारत भी क्या है, उसकी जीडीपी यानी उसका भी विकास क्या हो रहा, तेजी से हो रहा है शीत युद्ध के बाद। अगला जो हमारा पांचवा रहेगा रूस रहेगा। शीत युद्ध के बाद उभरने वाले शक्ति के नए केंद्रों में रसिया भी शामिल है, यानी रूस भी शामिल है। देखिए रूस क्या है, पंद्रह गणराज्यों को मिलाकर सोवियत संघ बनाया गया था, यानी सोवियत संघ का एक देश था रूस। रूस ने ही क्या किया था, पंद्रह देशों को शामिल करके एक सोवियत संघ बनाया गया था। रूस उनमें से एक था, यानी रूस जो सोवियत संघ में जितने भी देश थे उनमें रूस एक शामिल था। रूस एक रूस का क्या है, एक बड़ा सा क्षेत्रफल है रूस के पास है, यानी एक बड़ा सा क्षेत्रफल है, उसका देश का जो भूभाग है वो बहुत बड़ा है। सोवियत संघ में रूस की महत्वपूर्ण भूमिका थी, यानी सोवियत संघ जो जब था तो रूस में उसकी महत्वपूर्ण भूमिका थी। जब सोवियत संघ का विघटन हो गया, यानी जब सोवियत संघ टूट गया, उसका विघटन हो गया, रूस को सोवियत संघ का उत्तराधिकारी बनाया, यानी रूस को क्या बनाया गया था, सोवियत संघ का उत्तराधिकारी था। सोवियत संघ की सुरक्षा परिषद में वीटो पावर रूस को दी, यानी सोवियत संघ के पास जो सुरक्षा परिषद की वीटो पावर थी वह रूस को मिली है। रूस के पास भी क्या है, वीटो पावर है। रूस के पास क्या है, वीटो पावर है। सोवियत संघ की सुरक्षा परिषद में वीटो पावर रूस को दे दी गई है। रूस की जीडीपी, रूस की जो जीडीपी है वर्तमान समय में विश्व की ग्यारहवें नंबर पर स्थान है, यानी रूस की जीडीपी क्या है, उसका जो स्थान कितना है, ग्यारहवें नंबर पर है। रूस के पास खनिज संसाधन, प्राकृतिक संसाधन तथा गैस का भंडार है, यानी रूस के पास क्या है, प्राकृतिक संसाधन, खनिज संसाधन और गैस के संसाधनों का क्या है, प्रचुर मात्रा में उसके पास भंडार है। इन संसाधनों के कारण रूस दुनिया का एक शक्तिशाली देश बन रहा है। यानी रूस क्या है, अपने संसाधनों के बल पर, अपने प्राकृतिक, अपने खनिज संसाधनों के बल पर रूस क्या है, दुनिया में एक बड़ा और शक्तिशाली देश बना। रूस के पास परमाणु हथियार भी हैं। क्या रूस के पास परमाणु हथियार हैं, जिसके पास लगभग 300 से ज़्यादा अधिक परमाणु हथियार हैं। रूस के पास क्या है, परमाणु हथियार भी बड़ी मात्रा में पाए जाते हैं। रूस सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य है, यानी रूस क्या है, सुरक्षा परिषद, यूनाइटेड नेशन की जो संयुक्त राष्ट्र संघ है उसकी सुरक्षा परिषद का परमानेंट यानी पी फाइव देशों में शामिल एक देश भी है। यानी रूस भी अगर देखें तो शीत युद्ध के बाद उभरने वाले शक्ति के नए केंद्रों में शामिल रहा। तो आज इस चैप्टर में, इस पूरे चैप्टर में हम देख रहे थे जो आपका BPSC 134 अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का परिचय जो है उसमें चैप्टर नंबर 10 देख रहे थे, शक्ति की उभरने वाले नए केंद्रों में। और शक्ति के उभरने वाले नए केंद्र कौन-कौन से हमने देखा, सबसे पहले देखा यूरोपीय यूनियन, उसके बाद हमने देखा चाइना, उसके बाद हमने देखा ब्रिक्स के बारे में, फिर हमने भारत के बारे में पढ़ा, लास्ट में हमने चीन, सॉरी रूस के बारे में पढ़ा। तो शक्ति के उभरने वाले नए केंद्र हैं। शीत युद्ध के बाद यह शक्ति के उभरने वाले पांच नए केंद्र हैं, उन केंद्रों के बारे में हम इसमें देख रहे थे। यह वीडियो कैसा लगा ये हमें ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो यहाँ पर क्लियर नहीं दिख रही हो, ठीक है, अगर आपको वीडियो क्लियर नहीं दिख रही है तो इसको टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दिया है मैंने इसको पीडीएफ को वहाँ पर जाकर के आप पीडीएफ को देख सकते हैं और इससे ज़्यादा से ज़्यादा आप पढ़ सकते हैं। तो टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पर सर्च कर लेना अध्ययन Education Centre, तो आपको पीडीएफ मिल जाएगी। वहाँ पर जाके आप सभी लोग पीडीएफ को देख लीजिए। और अगर नहीं है, थोड़ा देखो, जब इस वीडियो को अपलोड करता हूँ ना, थोड़े टाइम अगर आप वेट कर लोगे ना तो आपको पीडीएफ जो रहेगी बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। ठीक है, तो वीडियो को देखने के लिए अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।